हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं Pankaj अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम लोग स्टडी करने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन के बारे में। डिस्ट्रीब्यूटिव distributive pronoun का पार्ट वन हमारा हो चुका है। अब आज की क्लास में हम लोग distributive pronoun part two study करने वाले हैं। इसमें हम लोग सीखेंगे कि जो भी distributive प्रोनाउन है इनका यूज हम लोग कैसे करते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं। हमारा रूल नंबर सिक्स इसके पहली वाली क्लास में हो चुका है और इस वाली क्लास में हम लोग रूल नंबर सेवन से स्टार्ट करते हैं। तो रूल नंबर सेवन क्या कह रहा है, अब जैसे कोई सेंटेंस है, सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के फ्रेज का प्रयोग हो, ठीक है। अब जैसे कोई सेंटेंस है, उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के बाद, ठीक है, अब जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का प्रयोग हो रहा हो तो इस केस में ईच का प्रयोग, यानी कि ईच का जब हम प्रयोग करते हैं तो ऑब्जेक्ट के बाद करते हैं। किसके बाद करते हैं? ऑब्जेक्ट के बाद करते हैं। चलिए इसको हम लोग एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। देखिए, I gave, एग्जाम्पल हम लोग इसके लिए लिखते हैं, I gave मैंने दिया, क्या, देम उन्हें, ईच सम मनी प्रत्येक को कुछ पैसे, ठीक है, ईच सम मनी। तो इसमें कहा जा रहा है जैसे कि हमारे पास कोई सेंटेंस हो, ये पूरा सेंटेंस हो गया और ऑब्जेक्ट का प्रयोग हो, तो ऑब्जेक्ट के बाद अगर फ्रेज का प्रयोग हो रहा है, किसका, फ्रेज का प्रयोग हो रहा है, तो इस केस में ईच का जो प्रयोग होता है वो ऑब्जेक्ट के बाद होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ईच का प्रयोग हुआ है ऑब्जेक्ट के बाद, तो इस तरीके से यहाँ पर ईच की जो पोजीशन है वो सही है। चलिए हम लोग इसके लिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। अब इस सेंटेंस को एग्जाम में हमें रॉन्ग कैसे करके देगा, हमें सेंटेंस गलत कर, कैसे करने के लिए देगा। जैसे लिखिए I gave, यहाँ पे जो ईच की पोजीशन है, ईच की पोजीशन हमें चेंज करके दे देगा और इस तरह से हम लोग उसको गलत करके चले जाएंगे। हम लोगों को इस गलती से बचना है और इस तरह की गलती को रिवाइज नहीं करना है। यहाँ पर देखिए सेंटेंस लिखा I gave, object का प्रयोग हुआ, ऑब्जेक्ट के बाद अगर फ्रेज का प्रयोग हो रहा है, किसका, फ्रेज का प्रयोग हो रहा है, ऑब्जेक्ट के बाद अगर फ्रेज का यूज हो रहा है तो जो ईच होता है, इस केस में ईच का जो प्रयोग होता है वो ऑब्जेक्ट के बाद आता है, तो ईच कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। इस तरह से हमारा सेंटेंस करेक्ट होगा। अगर इस तरीके से लिखा है तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। चलिए हम लोग इसके एक एग्जाम्पल को और देखते हैं। She sent us each a gift, सी सेंट, उसने भेजा, she sent us each a gift, प्रत्येक को एक उपहार भेजा, ठीक है, ईच अ गिफ्ट। अब यहाँ पर देखिए सी सेंट, उसने भेजा। अब यहाँ पर देखिए अस क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। देखिए क्या ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का यूज किया गया है? यस, फ्रेज यहाँ पे ए गिफ्ट है। और इस केस में जो ईच का यूज होता है वो ऑब्जेक्ट के बाद होता है। यहाँ पर ईच की जो पोजीशन है वो सही है, इसलिए सेंटेंस करेक्ट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। नेक्स्ट रूल है रूल नंबर एट। रूल नंबर एट क्या कह रहा है? अब जैसे कोई सेंटेंस है, उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का प्रयोग ना हो। अब तक क्या हो रहा था, फ्रेज का यूज हो रहा था तो हम लोग ईच का प्रयोग कर रहे थे, लेकिन अब अगर फ्रेज का यूज नहीं हो रहा है तब हम लोग इस केस में ईच का प्रयोग नहीं करते हैं, ऑब्जेक्ट के बाद ईच का प्रयोग नहीं करते हैं। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या कह रहा है, he likes them, he likes them, वह उन्हें पसंद करता है। ईच, अब अगर इस तरीके से लगा करके दे रहा है, जैसे ही लाइक्स देम, अब ऑब्जेक्ट का प्रयोग हुआ है लेकिन ऑब्जेक्ट के बाद किसी, अ, प्रीपोजिशन, अ, सॉरी, किसी फ्रेज का यूज नहीं किया गया, यहाँ पे कोई फ्रेज नहीं है। इस केस में अगर हम ईच का यूज यहाँ पर कर देंगे तो सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा। अब इस सेंटेंस को हम लोग करेक्ट कैसे करेंगे, देखिए इस सेंटेंस को हम लोग कुछ इस तरीके से करेक्ट करते हैं। ही लाइक्स, वह पसंद करता है, each of them, each of them, वह उनमें से प्रत्येक को पसंद करता है। He likes each of them, उनमें से प्रत्येक को पसंद करता है। तो यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का यूज नहीं किया गया है तो इस केस में ईच का प्रयोग नहीं होता है। इस तरह से हमारा सेंटेंस इनकरेक्ट हो गया। इसको हमने करेक्ट फॉर्म में इस तरीके से लिखा। चलिए हम लोग एक एग्जाम्पल और देखते हैं। The publisher was, uh, the publisher always, the publisher always encourages us encourages us each. अब आप लोग इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए और इसमें पता लगाने की कोशिश करिए कि सेंटेंस क्या करेक्ट है। नहीं, करेक्ट क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए सब्जेक्ट के बाद यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट यूज हुआ है, ऑब्जेक्ट अस, अस के बाद ईच का प्रयोग किया गया है जो पूरी तरीके से गलत है। ठीक है, क्योंकि जब कोई फ्रेज नहीं होता इसके बाद तो ईच का यूज नहीं होता। तो इसको हम लोग करेक्ट कैसे करेंगे? इसका करेक्ट फॉर्म क्या हो जाएगा? The publisher always, the publisher always encourages each of us, encourages each of us, यानी कि जो प्रकाशक है, द पब्लिशर प्रकाशक, ऑलवेज हमेशा, एनकरेजेज उत्साहित करता है, प्रोत्साहित करता है, ईच ऑफ अस हम में से प्रत्येक को, पब्लिशर हम में से प्रत्येक को प्रोत्साहित करता है। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या कह रहा है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं बोथ लिखा है। तो जो बोथ होता है, बोथ का प्रयोग दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं के लिए होता है, सिर्फ और सिर्फ दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं के लिए होता है। अब जैसे अगर दो व्यक्ति हैं तो इन दो व्यक्तियों के लिए बोथ का प्रयोग होगा, सिर्फ और सिर्फ दो। अब कोई दो आर्टिकल्स है तो भी बोथ का प्रयोग होता है। ठीक है, चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। Both of the two students, both of the two students are careless, यानी कि जो दोनों छात्र हैं, both of the two students, दोनों छात्र आर केयरलेस, लापरवाह हैं। सेंटेंस करेक्ट है, लेकिन अगर इसी सेंटेंस को हम लोग कुछ इस तरीके से राइट करें तो देखिए क्या सेंटेंस करेक्ट होता है। All of the two students, यहाँ पे टू स्टूडेंट्स की बात हो रही है। हमने सीखा कि जब चीजें दो हों तब दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए बोथ का प्रयोग होता है, आल का नहीं। ठीक है, यहाँ पर हम लोग बोथ का यूज करें, इस तरीके से हमारा सेंटेंस तब करेक्ट होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट रूल को देखते हैं। नेक्स्ट रूल है रूल नंबर टेन।
रूल नंबर टेन है आल का प्रयोग। अब तक हमने बोथ का यूज सीखा, तो बोथ के यूज में जब चीज़ें दो थीं तब हम लोग बोथ का यूज कर रहे थे, लेकिन अब चीज़ें जब दो से अधिक होंगी, दो से अधिक चाहे व्यक्ति हों, दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए आल का प्रयोग होता है। चलिए इसको हम लोग देखते हैं। All of the five girls, क्या all of the five girls are laborious, यानी कि सभी जो पांच लड़कियां हैं वो मेहनती हैं। तो फाइव गर्ल्स क्या है, दो से अधिक है पांच ना, five is greater than two, पांच अधिक है दो से, तो इस केस में किसका यूज होगा, आल का। तो आल का यूज कर लीजिए। All of the five girls are laborious, यानी कि सभी पांचों लड़कियां मेहनती हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पर बोथ का यूज कर दे रहे हैं, देखिए बोथ का यूज सिर्फ और सिर्फ दो के लिए होता है, दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए। यहाँ पे फाइव गर्ल्स हैं, तो इस केस में क्या बोथ का यूज सही है? नहीं। इस तरह से सेंटेंस हमें मिलेगा और हमें इसको करेक्ट करना रहेगा। तो इसको हम लोग कैसे करेक्ट करेंगे, बोथ को रिमूव करेंगे आल से, ठीक है। चलिए अब हम लोग कुछ नेक्स्ट रूल को सीखते हैं। चलिए अब हम लोग हम लोग रूल नंबर इलेवन को देखते हैं। रूल नंबर इलेवन हमारा एवरी वन से रिलेटेड है, यानी कि इसमें हम लोग सीखने वाले हैं एवरी वन का यूज़। तो जो एवरी वन होता है, एवरी वन का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों, यानी कि अगर व्यक्तियों की संख्या है या तो वस्तुओं की संख्या है, ये दो से अधिक है, कितनी है, दो से अधिक है, दो के बराबर नहीं, दो से अधिक है, तो इस केस में एवरी वन का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है, एवरी वन का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। एग्जाम्पल क्या कह रहा है, every one of the five students, कितने students, five students came to attend the class, यानी कि पांच छात्रों में से सभी ने क्लास अटेंड करी। तो छात्रों की संख्या कितनी है, फाइव स्टूडेंट्स, पांच छात्र हो गए, तो यानी कि संख्या क्या है, फाइव ग्रेटर है टू से, तो संख्या दो से बड़ी है। तो इस केस में एवरी वन का प्रयोग होता है, तो एवरी वन का प्रयोग हुआ भी है, तो सेंटेंस करेक्ट है। चलिए हम लोग इसको देखते हैं। इसमें देखिए और इसमें आप लोग आइडेंटिफाई करने की कोशिश करिए क्या सेंटेंस करेक्ट है। चलिए हम लोग देखते हैं। Every one, every one of the two students came to attend the class. अब हमने एक चीज सीखा कि एवरी वन का जो यूज होता है, एवरी वन का जो यूज होता है वो दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है। अब यहाँ पे टू स्टूडेंट्स की बात कर रहा है तो केस तो दो का आ गया, जबकि हमें दो से अधिक के लिए एवरी वन का यूज करते हैं। तो इस केस में यहाँ पर एवरी वन का यूज गलत है। तो इसको हम लोग कैसे करेक्ट करेंगे? हम लोगों ने सीखा था कि जो ईच होता है, ईच, ईच का प्रयोग, ईच का प्रयोग यहाँ पर होगा, क्योंकि ईच का प्रयोग जो होता है दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है। तो यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या दो है, इसलिए इस सेंटेंस को यहाँ पे इनकरेक्ट है और हमने इसको यहाँ पे करेक्ट करके लिखा कि each of the two students, यानी कि दो छात्रों में से प्रत्येक came to attend the class, यानी कि, अ, कक्षा को अटेंड करने आया, क्लास को अटेंड करने आया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट रूल सीखते हैं। चलिए अब हम लोग रूल नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। रूल नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है? रूल नंबर ट्वेल्व यही कह रहा है जैसे अगर, अ, नन का प्रयोग किया जा रहा है, नीदर का प्रयोग किया जा रहा है। आप लोग समझिए, हमने अभी इसके पहले सीखा था कि जो नीदर होता है, नीदर का प्रयोग दो, दो व्यक्तियों में से कोई नहीं के सेंस में होता, ठीक है। जैसे दो व्यक्ति हैं, दो व्यक्तियों में से, अ, कोई नहीं के सेंस में इसका यूज होता था। और हमने नन का यूज सीखा था। नन का यूज क्या कह रहा था कि इसमें जैसे, अ, दो से अधिक व्यक्तियों में से कोई नहीं के सेंस में होता था। अब कहीं अगर नीदर का प्रयोग किया जा रहा है तो इसको देख करके आपको समझ जाना है, इसको देख करके आपको समझ जाना है कि नीदर का जो प्रयोग होगा, चाहे इसके पहले किसी नंबर का प्रयोग किया हो, नंबर का मतलब दो का प्रयोग किया हो या ना किया हो, लेकिन फिर भी इस केस में आपको समझ जाना, जैसे अगर नंबर है और नंबर का प्रयोग नहीं किया गया है तो इस केस में आपको देख करके समझ जाना है कि दो की ही बात हो रही है, ठीक है, दो में से कोई नहीं के सेंस में ही बात हो रही है। और अगर नन लिखा है, नन के पहले भी किसी नंबर का यूज नहीं हुआ है, तो नंबर का यूज नहीं हुआ है, तो इसको देखते ही हमें क्या समझना होगा कि दो से अधिक के बारे में बातें हो रही हैं, ठीक है, दो से अधिक की बात हो रही है। और इस केस में हम लोग सेंटेंस को देखेंगे, उसके बाद हमें खुद ही निर्णय करना होगा कि नीदर का प्रयोग होगा कि नन का, ठीक है। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं और एग्जाम्पल से चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। समझिए, neither of our hands, neither of our hands is damaged, is damaged. अब आप लोग इसको देखिए, नीदर है, क्या इसके पहले किसी नंबर का प्रयोग हुआ है, क्या न्यूमरल एडजेक्टिव का प्रयोग हुआ है? नहीं। लेकिन हमें यहाँ से देखना होगा, क्या एक व्यक्ति के दो से ज़्यादा हाथ हो सकते हैं? नहीं, हाथ तो दो ही होते हैं। तो यहाँ से हमें देख करके पता लगाना होगा, यहाँ से हमें पता चल गया हाँ दो की बात कर रहा है, क्योंकि हाथ दो से ज़्यादा हो ही नहीं सकते, तो दो की बात कर रहा है, तो दो के केस में किसका यूज होता है? नीदर का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। None of the girls, none of the girls of this school is guilty. Of this school is guilty. अब आप लोग इस सेंटेंस को देखिए और इस सेंटेंस को देखने के बाद पता करिए क्या सेंटेंस करेक्ट लिखा है। तो चलिए हम लोग चेक करते हैं। अब हम लोगों को कैसे पता लगे, क्योंकि नंबर का तो यूज हुआ नहीं, हम लोगों को कैसे पता चलेगा कि बात दो की हो रही है या दो से अधिक हो रही है। तो आप लोग समझिए, the girls of the school, school की बात कर रहा, तो आप लोग समझिए क्या स्कूल में दो ही बच्चे होंगे? संभवतः अगर पॉसिबिलिटी की बात करें तो पॉसिबिलिटी क्या होगी, दो से अधिक बच्चों की जो पॉसिबिलिटी होगी वो अधिक होगी, संभावना अधिक होगी, तो बच्चे तो दो से अधिक ही होंगे, इसकी पॉसिबिलिटी क्या है, ज़्यादा है। तो इस केस में नन का यूज यहाँ पर जो किया गया है वो क्या है, करेक्ट है। तो इस तरह से हम लोगों ने आज की क्लास में सीखा कि जो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन का यूज हम लोग कैसे करते हैं। चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे रेसिप्रोकल प्रोनाउन के बारे में। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.